नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। सो फाइनली गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूली लॉन्च फ्रोंक्स के सभी वेरिएंट्स की ऑन रोड प्राइस। ये सारी जो प्राइस है भाई दिल्ली के अंदर की है। अगर आपको ऑल ओवर इंडिया की प्राइस जाननी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, अपना सिटी लिख देना और जो जिस भी वेरिएंट की आप ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हैं, क्योंकि अलग अलग सिटी के अंदर भी प्राइसिंग का वेरिएशन वो रहता है। दिल्ली के अंदर कुछ और होगी, आपके लखनऊ वगैरह के अंदर कुछ और होगी, जयपुर में कुछ और होगी। तो टोटल बारह वेरियंट्स के अंदर भैया इस गाड़ी को Maruti हमें प्रोवाइड करवाने वाली है दो इंजन ऑप्शन के साथ में। सबसे पहले बेस वेरिएंट की बात करें तो बेस फ्रोंक्स में सिग्मा आता है, जिसकी एक्स शोरूम प्राइस है सात लाख छियालीस हजार रुपये। एंड गाइस ये जो ऑन रोड हमें चला जाएगा दिल्ली के अंदर आठ लाख इक्यावन हजार रुपये के अंदर। इसमें मैंने तीन चीज़ें इंक्लूड की हैं, इंश्योरेंस भी है, आपका आरटीओ रजिस्ट्रेशन भी है, फास्टैग भी है, साथ ही जो अदर हैंडलिंग चार्ज होते हैं आपके हज़ार दो हज़ार रुपये, वो सारे एड ऑन करके भाई सिग्मा वेरिएंट हमें पड़ जाएगा आठ लाख इक्यावन हज़ार रुपये के अंदर। मैंने कोई भी एक्सेसरीज वगैरह नहीं जोड़ी है। Maruti तीन चीज़ और एड ऑन करती है अगर हम लेना चाहें। उसमें पहला रहता है एक्सटेंड वारंटी, जो फ्रोंक्स के साथ में हमें दस से पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलेगी, जिसमें तीन साल और एक लाख किलोमीटर तक की वारंटी हमें Maruti प्रोवाइड करवाती है। दूसरा एक नेक्सा शोरूम की ये गाड़ी है तो नेक्सा कार्ड दिया रहता है, देते हैं वो हमें आठ सौ नौ सौ रुपये का भाई वो कार्ड रहता है, वो भी इस ऑन रोड प्राइस के अंदर मैंने इंक्लूड नहीं किया है। साथ ही एक एक्सेसरीज किट भी फ्रोंक्स के साथ में Maruti हमें प्रोवाइड करवाने वाली है, जो उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे से लेकर पैंतीस हज़ार के समथिंग हमें देखने को मिलेगा। ये तीनों चीज़ें मैंने एड ऑन नहीं की हैं क्योंकि कोई भी डीलरशिप हमें बाइंडिंग नहीं कर सकती कि ये तीनों चीज़ हमें खरीदनी पड़े। बाकी इंश्योरेंस, आरटीओ, फास्टैग रजिस्ट्रेशन, ये चीज़ तो कंपलसरी हमें लेनी पड़ती है गाड़ी, इससे पहले हम शोरूम से बाहर नहीं निकाल सकते हैं। अब आते हैं सेकंड नंबर के वेरिएंट, वो है भाई डेल्टा। डेल्टा मैनुअल ट्रांसमिशन हमें पड़ेगा एक्स शोरूम आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये का। एंड अगर इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो भाई ये हमें चला जाएगा नौ लाख उनचास हज़ार रुपये के समथिंग। तो साढ़े नौ लाख रुपए के अंदर में डेल्टा मैनुअल है वो मिलने वाला है। एंड साथ ही डेल्टा की ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की बात करें तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है भाई आठ लाख सतासी हज़ार रुपये एंड ऑन रोड यही वेरिएंट चला जाएगा दस लाख दस हज़ार रुपये के अंदर। एंड तीसरा वेरिएंट आता है डेल्टा प्लस मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर। एंड इंजन ऑप्शन भाई ये वन पॉइंट टू लीटर वाला है। एक्स शोरूम प्राइस है इसकी आठ लाख बहत्तर हज़ार रुपये और ऑन रोड यही वेरिएंट भाई चला जाएगा नौ लाख चौरानवे हज़ार रुपये के समथिंग। साथ ही इसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी हमें डेल्टा प्लस में देखने को मिलता है वन पॉइंट टू लीटर वाले इंजन के अंदर। तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है नौ लाख सत्ताईस हज़ार रुपये एंड ऑन रोड भाई ये वेरिएंट चला जाएगा दस लाख पचपन हज़ार रुपये के अंदर। अब आता है कि वन लीटर वाले इंजन के वेरिएंट की बात करें तो इसमें सबसे बेस वेरिएंट है डेल्टा प्लस। वैसे बेस नहीं है लेकिन वन लीटर वाले इंजन के हिसाब से देखें तो बेस ही है। डेल्टा प्लस वेरिएंट हमें वन लीटर वाले इंजन के अंदर सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन ही देखने को मिलता है। एक्स शोरूम प्राइस भाई इसकी है नौ लाख बहत्तर हज़ार रुपये और ऑन रोड यही वेरिएंट चला जाएगा दिल्ली के अंदर दस लाख अठानवे हज़ार रुपये के अंदर। दूसरे अगले वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपका टॉप अप लाइन का second variant Zeta manual transmission की बात करें तो दस लाख पचपन हज़ार रुपये भाई इसकी एक्स शोरूम प्राइस है एंड ऑन रोड यही वेरिएंट चला जाएगा बारह लाख बत्तीस हज़ार रुपये के समथिंग।
एंड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की बात करें जीटा वेरिएंट की तो भाई एक्स शोरूम प्राइस है इसकी बारह लाख पाँच हज़ार रुपये और इसकी ऑन रोड प्राइस हो जाएगी चौदह लाख तीन हज़ार रुपये। अब आते हैं टॉप ऑफ द लाइन के वेरिएंट की, तो अल्फा वेरिएंट भाई इसमें आता है, टॉप ऑफ द लाइन का वेरिएंट है फ्रोंक्स के अंदर। तो मैनुअल ट्रांसमिशन की बात करें तो एक्स शोरूम प्राइस Maruti ने रखी है ग्यारह लाख सैंतालीस हज़ार रुपये एंड ऑन रोड यही वेरिएंट भाई दिल्ली के अंदर चला जाएगा तेरह लाख सैंतीस हज़ार रुपये के अराउंड। साथ ही ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की बात करें तो एक्स शोरूम प्राइस है बारह लाख सत्तानवे हज़ार रुपये एंड ऑन रोड भाई ये वेरिएंट चला जाएगा पंद्रह लाख नौ हज़ार रुपये के समथिंग। एंड गाइस फ्रोंक्स के ट्रांसमिशन को भी लेके मैं आपको तीन अमेजिंग फैक्ट वो बताने वाला हूँ। देखो दो इंजन ऑप्शन के साथ में गाड़ी आ रही है one point two litre and one litre. तो 1.2 लीटर वाले इंजन के अंदर भाई ऑटोमेटिक है वो मैनुअल ट्रांसमिशन के कंपेरिजन में पचपन हज़ार रुपये महंगा रहेगा, चाहे आप कोई भी वेरियंट ले लो, जिसमें भी ऑटोमेटिक और मैनुअल जिस वेरियंट में दोनों में आ रहे हैं उनमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वो पचपन हज़ार रुपये महंगा रहेगा। एक्स शोरूम की बात बात कर रहा हूँ। और ऑन रोड की अगर बात करें तो भाई इकसठ हज़ार रुपये का डिफरेंस है वो रहने वाला है मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के अंदर। मैनुअल थोड़ा सस्ता आता है, ऑटोमेटिक है वो महंगा रहेगा। अब वन लीटर वाले टर्बो इंजन की बात करें तो इसके अंदर भाई जो मैनुअल और ऑटोमेटिक के बीच में वो डिफरेंस बढ़ जाता है। एक्स शोरूम प्राइस में डेढ़ लाख रुपए का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। साथ ही अगर ऑन रोड की बात करें तो यही डिफरेंस भाई एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये के समथिंग चला जाता है। तीसरे अमेजिंग फैक्ट की बात करें तो भाई फ्रोंक्स के अंदर हमें डुअल टोन कलर ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट के अंदर ही Maruti हमें प्रोवाइड करवा रही है, वो है अल्फा। अल्फा के दोनों ट्रांसमिशन के अंदर देखने को मिल जाएगा, मैनुअल और ऑटोमेटिक के अंदर। एंड जो नॉर्मल सिंगल टोन कलर और डुअल टोन कलर में सोलह हज़ार रुपये का डिफरेंस है भाई। एंड ऑन रोड की बात करें तो भाई ये डिफरेंस अठारह हज़ार चला जाएगा। एक्स शोरूम सोलह हज़ार है एंड ऑन रोड अठारह हज़ार के समथिंग आपको ये डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो गाइस ये थी फ्रोंक्स की सभी वेरिएंट्स की ऑन रोड प्राइस। अगेन आपको कह रहा हूँ कि अगर आपको अपनी सिटी की भी ऑन रोड प्राइस जाननी है तो मैंने पिछली वाली वीडियो के अंदर भी कई सारे वेरिएंट की जो प्राइस है वो बताई थी। साथ ही अगर आपको अपनी सिटी की एंड वेरिएंट की पर्टिकुलर की जिसकी भी आपको जाननी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। एंड गाइस जल्दी मैं फ्रोंक्स और brezza की ऑन रोड प्राइस का डिफरेंस है वो लेके आने वाला हूँ। साथ ही उस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपका इतना बजट है, मान लो आप फ्रोंक्स सिग्मा देख रहे हैं तो आपको कौन सा लेना चाहिए, brezza का एल लेना चाहिए या फ्रोंक्स का सिग्मा आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, या फिर आप कोई डेल्टा प्लस जैसा सोच रहे हैं तो मैं आपको बता दूंगा कि आपको brezza वी एक्स आई या फिर जेड एक्स आई पे शिफ्ट होना चाहिए, आपका ज़्यादा यूजेबल रहेगा, उसकी प्राइस इतनी ज़्यादा अच्छी है। तो दोनों गाड़ियों की आपको ऑन रोड प्राइस के साथ में कंपैरिजन वीडियो में जल्दी लेके आने वाला हूं। तो गाइस ये था फ्रोंक्स की ऑन रोड प्राइस की रिगार्डिंग शॉर्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो। साथ ही अगर आप फ्रोंक्स लेना चाह रहे हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड अगर जल्दी Hyundai भी एक नई गाड़ी है वो लेके आने वाली है, उसके बारे में हम जल्द है वो बात करने वाले हैं। तो गाइस मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए take care and bye bye. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।